नमस्कार छात्रों, आज हम कक्षा बारह पद्य एक krishn bhakti की विस्तृत समझ प्राप्त करेंगे। उससे पहले हम रचयिता कवयित्री मीराबाई के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। मीराबाई का जन्म जोधपुर के कुकड़ी गांव में राव रत्न सिंह राठौर के परिवार में हुआ था। उनका विवाह मेवाड़ के महाराणा सांगा के कुंवर भोजराज से हुआ था। विवाह के कुछ साल बाद पहले पति, फिर पिता और एक युद्ध के दौरान ससुर का भी देहांत हो गया। पति की मृत्यु के बाद उन्होंने अपना अधिकांश समय श्री krishn bhakti और साधु संतों के सत्संग में बिताना शुरू कर दिया। भौतिक जीवन से निराश मीरा ने अपना घर त्याग दिया और वृंदावन में डेरा डाल पूरी तरह से कृष्ण की जो भक्ति भावना में वो लीन हो गई। जीवन के उत्तरार्ध में द्वारका में ही उनका स्वर्गवास हुआ। तो इस तरह krishn bhakti की शुरुआत होती है। मीरा की भक्ति मूलतः माधुर्य भाव की भक्ति है। उन्होंने उनके पदों में कहीं-कहीं दास्य दैन्य भाव की छाया भी परिलक्षित की है। मीरा के द्वारा गाए गए विरह के गीत भारतीय साहित्य की अनमोल निधि है। मीरा के पद संपूर्ण भारत में प्रचलित है। मीरा हिंदी और गुजराती दोनों की कवयित्री मानी जाती है। उनके पदों की भाषा राजस्थानी व्रज और गुजराती का मिश्रण पाया जाता है। संत रैदास की शिष्या मीरा की कुल सात आठ कृतियाँ उपलब्ध है। उनकी रचनाएं मीरा पदावली नाम से उपलब्ध है। तो अब हम पद एक की समझौती प्राप्त करेंगे। कवयित्री मीराबाई कहती है, हरि बिन कछु न सुहावै। हरि यानी कि भगवान विष्णु, बिन उसका अर्थ होता है बगैर, कछु यानी कि कुछ भी, और सुहावै यानी कि सुहाना, अच्छा लगना। मीरा कहती है हरि या श्री कृष्ण के बिना कुछ भी अच्छा नहीं लगता। कृष्ण के वियोग में मीरा बड़ी दुखी है। अपने ईश्वर का गुणगान गाते हुए मीरा कहती है कि परम स्नेही राम की नीति औलूरी आवै। स्नेही का अर्थ होता है स्नेह रखने वाला और आलूरी का अर्थ होता है अनुकूल या माफिक। मीरा के अनुसार अपने भक्तों पर स्नेह रखने वाले भगवान की नीति उनके भक्तों के प्रति अनुकूल है। भगवान अपने भक्तों पर सदा प्रेम भाव बरसाते हैं। अपनी प्रेम भक्ति का परिचय देते हुए मीरा कहती है, राम हमारे हम हैं राम के, हरि बिन कछु न सुहावे। मीरा कहती है कि भगवान मेरे हैं और मैं भगवान की हूँ, इनके बिना मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता। आगे मीरा लिखती है, आवण कह गए अजहून आए, जिवड़ा अति उकलावै। इसका अर्थ होता है आवण यानी कि आना, अजहू यानी कि अभी तक, जीवड़ा यानी कि हृदय, अति उसका अर्थ होता है बहुत, उकलावे यानी कि व्याकुल होना। मीरा कहती है कि प्रभु ने मुझे आने का, अपने दर्शन देने का वचन दिया था, परंतु अभी तक उन्होंने ये परम सुख मुझे प्रदान नहीं किया है, इसलिए उनका हृदय एकदम व्याकुल है। कृष्ण दर्शन की प्यासी मीरा कहती है, तुम दर्शन के आसर मैया, कब हरि दरस दिलावे। दर्शन का अर्थ होता है दर्शन। मीरा कहती है, हे ईश्वर, मुझे आपके दर्शन की प्रतीक्षा है, आप कब दर्शन देंगे। उसके बाद कृष्ण दर्शन की आस लगाई बैठी मीरा कहती है, चरण कवल की लगनी लगी नित, बिन दर्शन दुख पावे। कवल का अर्थ होता है कमल, नित यानी सदा, दर्शन का अर्थ होता है दर्शन, लगनी यानी कि मग्न हो जाना, बिना, बिन का अर्थ होता है बिना, पावे यानी कि होना। मीरा प्रभु से कहती है कि आपके कमल रूपी चरणों में ही मेरा मन लिप्त है, मग्न है। आपके दर्शन न होने से मुझे बहुत दुख है। प्रभु के दर्शन न होने से दुखी मीरा प्रभु से अनुरोध करती है कि मीरा को प्रभु दर्शन दीजियो, आनंद बरणियु न जावै। यहाँ पे को का अर्थ होता है को, दर्शन यानी कि दर्शन, दीजियो मतलब देना, आनंद का अर्थ होता है आनंद, बरणियु जिसका अर्थ होता है बखान या वर्णन। तो मीरा कहती है, हे प्रभु आप दर्शन दीजिए, आपके दर्शन से मुझे सुख प्राप्त होगा और इसका तो वर्णन भी नहीं किया जा सकता। आपके दर्शन का सुख तो अवर्णनीय है। तो इस प्रकार प्रथम पद में कृष्ण के वियोग से तड़पती मीरा के मनोभावों का सटीक चित्रण किया गया है। कृष्ण के बगैर मीरा को कुछ भी अच्छा नहीं लगता। कृष्ण का दर्शन पाने को मीरा व्याकुल है। मीरा उनके दर्शन न होने पर बहुत दुखी है। इसके बाद हम दूसरे पद की समजुती प्राप्त करते हैं। पद के आरंभ में ही मीरा ने लिखा है, होरी खेलत है गिरधारी। होरी यानी कि होली का त्योहार, खेलत यानी कि खेलना। व्रज में जो होली खेलते हैं वो पूरे वर्ल्ड में फेमस है। तो भगवान श्री कृष्ण के लिए यहाँ पे गिरधारी शब्द का प्रयोग किया गया है। भगवान श्री कृष्ण ने अपनी छोटी उंगली पर गोवर्धन पर्वत है वो धारण किया था, इसलिए उन्हें गिरधारी की कहा जाता है। तो श्री कृष्ण होली खेल रहे हैं ऐसा मीरा कह रही है।
मुरली चंग बजत डफ न्यारो, संग जुवती व्रजनारी, चंदन केसर छिरकत मोहन अपने हाथ बिहारी। यहाँ पे बात करते हैं तो मुरली, चंग, डफ ये सब संगीत वाद्य है और न्यारों का अर्थ होता है अनोखा, संग का होता है अर्थ साथ, जुवती यानी जवान और ब्रजनारी यानी कि ब्रजनारी। तो भगवान कृष्ण जब होली खेलते हैं तब मुरली, चंग, डफ ये सब वाद्य बज रहे हैं और ब्रजनारियां खेल रही हैं। दूसरी लाइन है चंदन केसर छिरकत। छिरकत का अर्थ होता है छिड़कना, मोहन यानी कि मोह पैदा करनारा और बिहारी यानी कि अति आनंद देने वाला। तो भगवान श्री कृष्ण अपने हाथों से चंदन केसर छिड़क रहे हैं। भरी भरी मुट्ठी गुलाल लाल चहु देत सबन पे डारी, छैल छबीले नवल कान्हा संग श्यामा प्राण पियारी। भरी भरी यानी कि उसका अर्थ है भर भर के, चहु चारों तरफ, सबन वह सभी, पे ऊपर, डारी का अर्थ होता है डालना। तो छैल छबीले ये शब्द यूज किया गया है अत्यंत सुंदर श्री कृष्ण के लिए, और संग यानी कि साथ और श्यामा यानी कि राधा जी। भगवान श्री कृष्ण इस अवसर पर अपनी मुट्ठियों पर गुलाल भरकर चारों तरफ लोगों के ऊपर डाल रहे हैं और ये कृष्ण हैं, उनके साथ राधा जी भी होली खेल रही है। के बाद मीरा होली का कुछ इस तरह से वर्णन कर रही है कि गावत चार धमार राग तहाँ दई दई कल कर तारी, फागु जो खेलत रसिक सांवरी बाढ़यौ व्रज व्रज भारी। गावत का अर्थ होता है गाना, धमार होली के समय गाया जाने वाला गीत है। कल का अर्थ होता है सुंदर, करतारी का अर्थ होता है ईश्वर। यहाँ पे तालियां शब्द के लिए ये यूज किया गया है। तो छैल छबीले तालियां बजा बजा कर फाग गीत गा रहे हैं। उसके बाद है फागु जू खेलत। यहाँ पे फागु शब्द का अर्थ होता है फागुन माह और होली का त्योहार। जू यानी कि जब, खेलत यानी कि खेलना, भारी का अर्थ होता है बहुत, रसिक सांवरी यानी कि गोपियाँ, बाढ़ियौ बाढ़ का आना, रज यानी कि धूल। तो जब श्री कृष्ण गोपियाँ या व्रज की नारी के साथ होली खेल रहे होते हैं तब इतना गुलाल उड़ रहा है कि जिससे ऐसा प्रतीत होता है कि व्रज में गुलाल की भारी रज उड़ रही है, यहाँ पे गुलाल की बाढ़ आ रही है। अंत में मीरा कहती है, मीरा के प्रभु गिरधर नागर मोहन लाल बिहारी।
यहाँ पे मीरा कहती है, हे प्रभु, आप तो मन को मोह लेने वाले हो। सच में व्रज गोपियाँ और राधा के साथ खेलते श्री कृष्ण बहुत सुंदर लग रहे हैं। तो इस प्रकार यहाँ पे काव्य की समझौती है वो पूर्ण हो रही है। तो आशा है कि आपको ये पद्य की समझौती है वो बहुत उपयोगी साबित होगी। So wish you all the best. Like, share and subscribe Eklavya Education and Hetal Thakkar Edu. Bye bye.